आज के लेक्चर में हम अमारे थर्ड टॉपिक के गवर चल रहे हैं मोड मेजर ऑफ सेंडरल लेंज के थर्ड टॉपिक था इसके अंदर मोड के बारे हम डिसकस करेंगे कि मोड किस तरीके से कि अनगे जाता है आगे बड़े उसके पहले मोड होता क्या है और जिसकी रेक्वेंशी ज्याधा है उसको क्या बोलें हैं हम मोड बोलते हैं अभी इसकी फॉर्मला तो अंग्रूब डेटा के अंदर जा इसकी फ्रिक्वैंसी मैक्सीमम मूती है एक सीयक एक सब्सक्राइब के साथ मैक्सिमम होती है वह क्या होगा मेरा थर्ड फर्मला है जब क्लास वाला सम दिया हो क्लास वाला सम के दर हमारी मेजर फर्मला अपला होती है वो है L फ्लस FM – F1 upon 2 FM – F1 – F2 into C जहां पर L क्या होता है लोवर बाउंटरी पॉइंट आफ मॉडल क्लास जो मॉडल क्लास है यानि जिसके इनल सबसे हाइस फ्रिक्वंसी वो क्या होगा मेरा मॉडल क्लास उसकी जो लोवर बाउंटरी पॉइंट है उसको हम क्या देनोट करते हैं एल्स है was agree with a f m frequency we the highest frequency जो हाइस्ट frequency है जो maximum frequency है अथ्यों क्या होगी मेरी मॉडल क्लास वह मेरा Fm की फ्रिक्वंसी होगा मॉडल क्लास का फ्रिक्वंसी होगा बने फवन जो लोख बाच्वेंटरी यह इसको आप iron क्लास के जो पेहलें बाले जो फ्रिक्वंसी यह रहते हैं इसके अलावा एक और मेथड है एंपरेकल फॉर्मला जो है मो यानि मोड इकुल टू फ्री एंप माइनस तू इक्सबार फ्री मींस थ्री टाइमस ओफ मीडियन माइनस ट्यू टाइमस ओफ एवरेज यानि मीन अभी यह फॉर्मला के लिए कुछ वह फॉर्मट फ्रीक्ष कंडीशन से टोडल पांच कंडीशन से पहली कंडीशन क्या है जब हमको रोड़ेटा दिये जब एक साइड यह है तो जो मैक्जिमम नंबर ऐफ टाइम रिपीटेड अप्जर्वेशन से वो क्या एक ही होनी चाहिए एक ही ऑब्सर्वेशन वह वह मै उपल मेथर से लगी अगर एक टैम रेपीड है तो हम कौंसे फर्मला अपलाए करेंगे यह वाली फर्मलाए करेंगे तो फिर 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 और बोल धन ब्सक्रवेशन उनक फ्रीक्वोंसी डिस्टिबिशन अपियर्स विद् सोट इस फ्रेक्वास्वेंसी जब हमारी फ्रेक्व सब्सक्राइब करेंगे इंपरेकल फर्मॉला अपलाइब करेंगे थर्ड जो क्लास दिये हो वो क्या है उनकी जो लेंथ है वह एक्वल नहीं है सपोज को यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर करना पड़ेगा जो मोड वाला फॉर्मुला अपला है नहीं होगा यहां पर दिस्ट्रिबिशन दिया हुआ है जो डिस्ट्रिबिशन है वहाँ पर एकसाई और क्लास दो लो दिया हुए जो लेसे टाइप के सम दिये हैं तो हमको कौनसी फॉर्मला अप्ला करनी है तो हम देखें किस तरह की से फार्म्ला सप्लाय हो रही है तो एकसी 3.5 के अंदर कुशन वह वन क्या दिया है डिया है डिया है देख लेते हैं सॉलुइशन इंदर रॉड डेटा मैंग्जुम टैप रिपीटर अब्सविशन इसको क्या बोलेंगी मोड तो 146 देखें रिपीट हो रहा है तो एक बार और टू टैम्स 146 कि ने में रिपीट हुआ टू नेम्स एक यहां पर और एक यहां पर जन आफ्टर 134 ने 134 रिपीट ने हो रहा है तो 143 143 भी रिपीट ने हो रहा है 144 144 भी रिपीट ने हो रहा है तो 138 लू को यहां तो यह हमारा क्या होगा तो यह हमारा क्या होगा मोड चीक है इसी तरीके से next question की तरफ next question क्या है the following tables gives the number of the cake sold each day at the bakery find the mode of the sale of cakes बराबर जो cake बेच रहे हैं उसका हमको मोड निकालना है data दिया है number of cake cakes का हमको data दिया है कि 10 cakes 12 13 16 17 18 और कौन से कौन से कितने देखे कितने बिकर है उसका data दे दिया है तो solution निकाले हम हम तो सबसे ज्यादा केक 25 days 25 days कितने के के 13 के करें हर डे 25 days कितने के 13 तो यह हमारा क्या होगा mode the model value of the sale of cake is 13 which has been sold for 25 days चीक है तो यह हमारा model value हुआ next question की तरफ चल रहे हैं नेक्स कुशन है हमारा कुशन नवर फाय अब सब सबसे पहले हम जो simple type के जो mode वाले समसे वो कर रहे है then after we will do the empirical formula method empirical formula हम बाद में करेंगे पहले जो simple समसे पहले हम वो कर रहे हैं तो यहां पर क्या दिये the table below shows the data about the weight of 86 apples from a garden find the mode of the weight of the apples तो वेट दिये है apple के और उसका data दिया हुआ है तो 120 से 130 gram के apples ऐसे कितने 8 130 से 140 gram वाले अपल ऐसे कितने 13 140 से 150 ऐसे कितने 19 and 150 से 160 ऐसे कितने पाई इस तरीके से हमको जो data दिया हुआ है देखें अब यहां पर जो data दिया है आप देखने class length हमारी क्या equal 1010 का है maximum time observation भी repeated एक ही है 23 वाली एक ही आ रहा है and open ended class भी नहीं है starting point भी fix है ending point भी fix है तो यहां पर नॉर्मल फॉर्मला यह अपला है करेंगे ठीक है कौनसी formula अपला होगी mode वाली बड़ी formula अपला होगी तो सबसे आइस observations कौनसी है 23 तो उसके सामने जो observation होगा class होगा वो क्या होगा मैरा model class गलिया मैंने 150 model class के अंदर lower boundaries यह मेरा model class 151 60 इसके अंदर का एका मेरा 150 FM क्या है frequency of model class module class की 23 142 मलेब्स के पहले बाली frequency तो मॉरेधे पहले रिक्वेंस कितनी है 99F2 क्या होगा model क्लास के बाद वाली फ्रेक्वेंसी तो मोडल क्लास के बाद वाली फ्रेक्वेंसी कितनी है चैन एंड क्लास लेंद क्लास लेंद कितना है 10 फॉर्मला अपलाए कि कि मोड टू ल प्लस fm minus f1 upon 2 fm minus f1 minus f2 into c fm equal to value दिस्पूट कर दी एल की जगा 150 FM की जगा 23 F1 की जगा 910 F2 की नीचे 2 FM की जगा 23 F1 की जगा 910 F2 की जगा 10 इंटू 10 चेक है स्वाल किया 23 माइनस 94 223 जब 46 910 माइनस 10 दन आफ्टर 4 अपान 17 माइन इंटू 10 सुल किया तो 150 प्लस 2.35 यानि आंसर होगा मेरा 152.35 तो आज के लिए इतना ही आज सुफ हमने इस तरीके से करवा रहा हूं आपको तब कि आपके तो माथर मिक्स नहीं हो जाए आपको प्रोपर तरीके से ध्याना ना चीए कब कौन सी फॉर्मला हमको अपला करनी है तो आज के लिए इतना ही इस टाइप के समस आपको हमबक में आप डाउनलोड कर लीजएगा और स्मस all कीजेगा. Thank you very much.